हेलो my dear friends, कैसे हो? होप आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने जा रही हूँ, that is a diaper rash creams. आजकल हम बच्चों को नैपी पहनाते हैं babies को, जिस वजह से उनको डायपर रैश की प्रॉब्लम काफ़ी फेस करनी पड़ती है। डायपर रैश की वजह से बच्चा बहुत अनकंफर्टेबल भी हो जाता है और वो चिड़चिड़ा भी हो जाता है। कई बार बच्चे रात को प्रॉपरली सो भी नहीं पाते हैं, उनकी ना सोने की वजह भी डायपर रैश हो सकता है। तो मैं आपके साथ दो डायपर रैश क्रीम्स को शेयर करने जा रही हूँ जो मैं अपनी बेबी के लिए यूज़ करती थी। फर्स्ट है एजी nappy rash cream, this one, and second one है हिमालय की rash cream. हिमालय की जो rash cream है वो तो हम सभी को कॉमनली पता ही है, लेकिन जो ये डॉक्टर रेड्डी की एजी नेपी rash cream भी है, ये भी बहुत अच्छी क्रीम है। मैं ज़्यादातर अपनी बेबी के लिए जब उसको स्वीयर हो जाता था या फिर सनबर्न हो जाता था या फिर रैश हो जाता था, एजी नेपी क्रीम ही ज़्यादा यूज़ करती थी। अब मैं फर्स्टली आपको एजी नेपी क्रीम के बारे में सब कुछ बताती हूँ। ये है brand by brand doctor Reddy's, and मैं अब इसको दिखाती हूँ आपको कि इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट क्या है। ये है इसकी manufacturing date zero one twenty two, this one. And second इसकी जो एक्सपायरी डेट है वो पीछे लिखी हुई है, that is twelve twenty three. And इसकी जो कॉस्ट है वो है rupees one fifty five. Medical store से आपको वन ट्वेंटी या वन थर्टी में मिल जाएगी। अब इसकी इंग्रेडिएंट्स की बात कर लेते हैं, जैसे इसमें glycol, sorbitol, cetyl alcohol, PEG hundred, ये सभी जो इसके इंग्रेडिएंट्स दिए हुए हैं ना, ये बच्चों की जो पीएच मतलब डायपर रैश की वजह से जो बच्चे की स्किन की पीएच ख़राब हो जाती है ना, उसको दोबारा से मेंटेन करने में हेल्प करते हैं। तो ये थी हमारी डॉक्टर रेड्डी की एजी नेपी rash cream की बात। अब मैं आपको हिमालय की rash cream के बारे में बताती हूँ कि हिमालय की rash cream में क्या क्या इंग्रेडिएंट्स हैं, ये कैसी है। ये है, अब मैं आपको दिखाती हूँ, इसमें लिखा हुआ है soothes sensitive skin, heals rashes and relieves pain. Clinically tested है, आलमंड ऑयल है, यशद भस्मा है इसमें, और free from parabens, mineral oil and synthetic colours लिखा हुआ है इसमें ना। अब हम बात कर लेते हैं इसकी एक्सपायरी डेट की। ये है इसकी expiry date zero six twenty three और मैन्युफैक्चरिंग है zero seven two thousand twenty one. Seventy five rupees इसकी कॉस्ट है। ये मैंने छोटी ट्यूब ली हुई है, बड़ी भी ले सकते हो। अब इनके इंग्रेडिएंट्स की बात कर लेते हैं, जिसमें मेन इंग्रेडिएंट है ना जो, वो है यशद भस्मा। और वैसे भी इसमें काफ़ी जड़ी बूटियाँ बताई हुई हैं कि इसमें है निर्गुंडी है, भवा प्रकाश है, ऐसे बताया हुआ है। ये सारा कुछ इसका नेट वेट लिखा हुआ है कि इसमें ट्वेंटी ग्राम्स की क्वांटिटी हमको मिल जाती है। और ये थी हमारी दोनों रैश क्रीम्स की बात। अब बात आती है कि हमें इसको अप्लाई कैसे करना है। इसको बेबी को अप्लाई करने के लिए हमें पहले जहाँ पे बेबी को रैश है उसको ल्यूक वाटर से अच्छी तरह से क्लीन करना है। फिर वहाँ पे ये डायपर rash cream लगा के उसको थोड़ी देर के लिए थ्री से फोर मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद ही बेबी को नैपी पहनाना है। हर बार बेबी को नैपी पहनाने से पहले आप इसको ऐसे ही अप्लाई करें तो बेबी का रैश बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और बेबी को डायपर रैश की प्रॉब्लम नहीं आएगी।
होप आपको ये मेरी वीडियो useful लगी हो। अगर useful लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching the video.